Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम लोग जो हमारा चैप्टर था भाषा अधिगम एवं अर्जन, हिंदी पेडागॉजी में जो हमारा चैप्टर था भाषा अधिगम एवं अर्जन, उसका पार्ट फोर कंप्लीट करेंगे। और ये सारे वही क्वेश्चन होंगे जो विगत वर्षों में सीटेट के एग्जाम में बार बार पूछे जा रहे हैं। और संपूर्ण Hindi pedagogy, CDP, math pedagogy मतलब सीटेट का संपूर्ण सिलेबस की प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी हमारे चैनल में, आप लोग जाके देख सकते हैं। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। चलिए देखते हैं अब आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है। अब यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है, भाषा अधिगम के लिए पूरक पठन के रूप में लघु कहानियों तथा अन्य वृत्तांतों का संग्रह को सुझाया गया है, पूरक पठन का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो यहाँ पे पूछा गया है कि पूरक पठन के लिए किनको चीज, किन चीज़ों को सुझाया गया है, तो लघु कहानियों और अन्य वृत्तांतों के संग्रह को सुझाया गया है। अब पूछा गया पूर्ण पठन का मुख्य उद्देश्य क्या होता है, तो पूर्ण पठन का जो मुख्य उद्देश्य होता है, इसका मेन उद्देश्य है विस्तृत पठन को बढ़ावा देना, विस्तृत पठन को बढ़ावा देना। तो यहाँ पे हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, भाषा को सर्वोत्तम तरीके से कैसे सीख सकते हैं? तो भाषा को सबसे अच्छे तरीके से कैसे सीख जा सक-, सीखा जा सकता है, तो इसका आंसर हो जाएगा संदर्भों में। कैसे सीखा जा सकता है? संदर्भों में। उसके बाद अब क्वेश्चन पूछा गया आपसे, कक्षा तीन की अध्यापिका अंकिता को पता चलता है कि शिक्षार्थी नवीन जानकारियों को मौखिक रूप से लेने के बजाय लिखित रूप में लेना पसंद करते हैं। इन शिक्षार्थियों की अधिगम शैली कौन सी है? मतलब कोई जो शिक्षार्थी है जिनको क्या है, जो उनकी अध्यापिका पढ़ा रही है, तो क्या करते हैं वो जानकारी को मौखिक रूप से सुनने के बजाय लिख कर देने में क्या है ज़्यादा इंटरेस्टेड, मतलब लिख कर उनको बताने में। अब पूछा गया यहाँ पे यह कौन सी अधिगम शैली है, तो इसका आंसर हो जाएगा दृश्य अधिगम शैली। कौन सी शैली है? यह दृश्य अधिगम शैली को, को क्या कर रहे हैं बच्चे ज़्यादा मान्यता प्रदान कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमारा बी ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, चॉम्स्की के अनुसार भाषा के अर्जन का आधार क्या है? चॉम्स्की के अनुसार भाषा के अर्जन का जो मुख्य आधार होता है वो होता है इंद्रियों से प्राप्त अनुभव। क्या होता है? इंद्रियों से प्राप्त अनुभव।
अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, मनुष्य भाषार्जन की क्षमता के साथ जन्म लेते हैं, यह कथन किससे संबंधित है? मनुष्य भाषार्जन की क्षमता के साथ जन्म लेते हैं, यह कथन है चॉम्स्की का। किसका है? नोम चॉम्स्की का। अब देखो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताए गए हैं, जैसे कि जीन पियाजे के अनुसार भाषा संज्ञानात्मक तंत्रों की भांति परिवेश के साथ अंतःक्रिया के माध्यम से ही विकसित होती है। जीन पियाजे ने क्या बताया कि जो, जो भाषा है वह संज्ञानात्मक तंत्रों की भांति अपने परिवेश के साथ अंतःक्रिया के माध्यम से विकसित होती है। उसके बाद वाइगोत्स्की ने बताया था, वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे की भाषा समाज के साथ संपर्क का ही परिणाम है। जैसा जैसा बच्चा जो है समाज के साथ अंतःक्रिया करता है, बात करता है आपस में, तो क्या भाषा उसी का परिणाम यह कहा था वाइगोत्स्की ने। जबकि ब्रूनर ने कहा था इसको संरचनात्मक अधिगम सिद्धांत या अन्वेषण सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है। अब अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि अन्वेषण सिद्धांत या फिर संरचनात्मक अधिगम का सिद्धांत किसने दिया था, तो आंसर हो जाएगा ब्रूनर ने। किसने दिया था? ब्रूनर ने दिया था। अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन सा समाज भाषा विज्ञान का हिस्सा नहीं है? समाज भाषा विज्ञान का हिस्सा नहीं है। सत्तात्मक कारकों, सामाजिक आर्थिक तथा अथवा राजनैतिक तथा भाषा परिवर्तन पर उनके प्रभावों का अध्ययन, बोलने से संबंधित कुछ विशेषताओं के प्रति लोगों के व्यवहार का अध्ययन, बोलचाल की भाषा में ध्वनियों का अध्ययन, समाज में बोली के बारे में सामान्य दृष्टिकोण। अब यहाँ पे पूछा गया क्वेश्चन, समाज भाषा विज्ञान का हिस्सा कौन सा नहीं है इनमें से? तो बोलचाल की भाषा में ध्वनियों का अध्ययन जो है ये समाज भाषा विज्ञान के अंतर्गत नहीं आता है।
अब अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, शिशुओं में भाषा के विकास के संबंध में कथन अ और ब पर विचार करें। अब यहाँ पे दो कथन दिए गए हैं, इनके बारे में बताया गया है कि इन पर विचार करें। अब कथन अ दिया गया यहाँ पे, शैशवावस्था से बच्चे की वाक नली एक वयस्क मानव की तुलना में जानवर की तरह अधिक होती है। कथन दूसरा दिया गया है, छः से बारह महीनों के दौरान एक बच्ची तरह तरह के बबलाना और दोहराव वाले बबलाना में संलग्न होती है। तो यहाँ जो दोनों कथन दिए गए हैं, ये दोनों कथन बिल्कुल ही सही दिए गए हैं कि शैशवावस्था से बच्चे की वाक नली एक वयस्क मानव की तुलना में जानवर की तरह अधिक होती है और छः से बारह वर्षों के जो छः से बारह जो महीने होते हैं, उनके दौरान जो एक बच्चा होता है या बच्ची होती है, बबलाना और दोहराव वाले बबलाना में संलग्न होती है। तो यहाँ पे इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर, अ और ब दोनों ही सही है यहाँ पे। अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, भाषा अधिगम में खिलौना आधारित शिक्षण शास्त्र को, खिलौना आधारित शिक्षण शास्त्र को किसके माध्यम से समावेशित किया जा सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा अपनी पसंद के खिलौने के चित्र बनाने के माध्यम से। अपनी पसंद के खिलौने के चित्र बनाने के माध्यम से खिलौना आधारित शिक्षण शास्त्र को समावेशित किया जा सकता है। भाषा अधिगम में बोधगम्य निवेश शब्दावली किसके द्वारा प्रस्तावित की गई? बोधगम्य निवेश शब्दावली प्रस्तावित की गई थी स्टीफन क्रैशन के द्वारा, स्टीफन क्रैशन के द्वारा। भाषा शिक्षण अधिगम में समग्र भाषा है। भाषा शिक्षण अधिगम में समग्र भाषा क्या है? एक उपागम है। क्या है? एक उपागम है। चॉम्स्की ने एक पुस्तक में कौन सी धारणा प्रस्तावित की है? चॉम्स्की ने एक पुस्तक में कौन सी धारणा प्रस्तावित की है? तो इसका आंसर हो जाएगा बालक जन्मजात भाषा अधिगम की क्षमता के साथ जन्म लेते हैं। बालक जन्मजात भाषा अधिगम की क्षमता के साथ जन्म लेते हैं, यही कहा था नोम चॉम्स्की ने।
वाइगोत्स्की की सहयोगात्मक अधिगम युक्तियाँ किस पर केंद्रित हैं? वाइगोत्स्की की सहयोगात्मक अधिगम युक्तियाँ किस पर केंद्रित हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा शिक्षार्थियों का सीखने के लिए एक दूसरे की सहायता करना। शिक्षार्थियों का सीखने के लिए एक दूसरे की सहायता करना। तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो बिल्कुल ही। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया आपसे, भाषा का व्याकरण कब सबसे अच्छा सीखा जा सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा पठन सामग्री तथा संरचनाओं की पहचान को एकीकृत करके भाषा का व्याकरण सबसे अच्छे तरीके से सीखा जा सकता है। किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया कि बच्चे भाषा सीखने के लिए अनुकूलन तथा समायोजन का प्रयोग करते हैं? किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया कि बच्चे भाषा सीखने के लिए अनुकूलन तथा समायोजन का प्रयोग करते हैं? यह कहा था जीन पियाजे ने। किसने कहा था? जीन पियाजे ने कहा था। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, निम्नलिखित में से विकास का निकटस्थ क्षेत्र कहते हैं। विकास का निकटस्थ क्षेत्र कहते हैं किसको? तो इसका आंसर हो जाएगा बच्चे के वास्तविक विकास तथा किसी दूसरे की सहायता से कर सकने वाले काम के बीच का जो अंतर होता है उसे विकास का निकटस्थ क्षेत्र कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? जेड पी डी भी को बोल, बोलते हैं, जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट। और इसके बारे में बताया था वाइगोत्स्की ने। किसने बताया था इसके बारे में? इसके बारे में बताया था वाइगोत्स्की ने।